Mumbai Indians ने अपनी Retention list जारी कर दी और इस लिस्ट में वो चार फैब फोर का नाम है जो कि Mumbai Indians के हैं। Rohit शर्मा, सूर्यकुमार यादव, हार्दिक पांड्या, जसप्रीत Bumrah. ये फैब फोर को Mumbai Indians ने कैसे एक साथ रिटेन कर लिया, Inside Story इसकी क्या है आपको डिटेल में बताऊंगा मैं। क्या कुछ मीटिंग्स के दौरान बातचीत हुई और अब Surya के भरोसे Mumbai Indians है, क्योंकि Surya ने इस बात की गारंटी ली है कि माहौल टीम का मैं बनाऊंगा। क्या कुछ हुआ है, क्या कुछ Surya ने कहा है, क्या कुछ Surya ने कप्तानी को लेकर के कहा है Mumbai Indians की, Mumbai Indians ओनर्स के साथ जो बातचीत उनकी हुई है उसमें, साथ में Rohit शर्मा ने क्या कहा है और हार्दिक पांड्या के साथ क्या कुछ बातचीत हुई है, डिटेल में आपको इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगा। मेरा नाम Shashank Yagnik है, इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस चैनल पर अकेले कंटेंट क्रिएट मैं करता हूं, कुछ समय पहले ही ये चैनल शुरू हुआ है। अगर आप इस वीडियो को लाइक कर देंगे तो चैनल ऑब्वियसली प्रमोट होगा, यूट्यूब रिकमेंडेशंस में इस वीडियो को भेजेगा और बाकी और लोग भी जुड़ पाएंगे जैसे आप सब भाई लोग जुड़े हैं। तो अब जल्दी से शुरुआत कर लेते हैं इस वीडियो की। डिटेल में आपको बता देता हूं कि क्या कुछ हुआ है उन मीटिंग्स के दौरान जिसमें Surya ने मुंबई की जिम्मेदारी ली है और Retentions के लिए Mumbai Indians फैब फोर जो Mumbai Indians के हैं उनको मनाने में कामयाब हुई है। देखिए, Mumbai Indians की इस स्टोरी में सबसे अहम भूमिका जिन्होंने निभाई है उनका नाम महेला जयवर्धने है, जो कि टीम के पूर्व हेड कोच थे और एक बार फिर से उनको टीम का हेड कोच बना दिया गया है। महेला जयवर्धने ने इस बात को रखा कि हम जो चार खिलाड़ी जिनको रिटेन हम करने जा रहे हैं, एक्सक्लूडिंग तिलक वर्मा, जिसमें Rohit शर्मा का नाम है, हार्दिक का नाम है, Surya का नाम है और Bumrah का नाम है, इन चारों को हम इक्वल अमाउंट पर रिटेन करेंगे। ये बात यहाँ पर हो गई। अब उसके बाद जो सारी चीज़ें रहीं रिटेंशन को लेकर के, जो भी कुछ रहा, प्लेयर्स ने तय किया कि उन्हें किस ऑर्डर में रिटेन होना है। Rohit शर्मा नंबर चार पर रिटेन क्यों हुए हैं, इस पर Rohit ने क्या कहा है वो आपको अगर वीडियो देखना है तो आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा या फिर इस वीडियो के लास्ट में मैं उसको अटैच कर दूंगा। आप प्लीज़ उस वीडियो को भी देख लीजिएगा कि नंबर चार पर रिटेन होने पर Rohit शर्मा ने क्या कहा है। तो रिटेंशन का ऑर्डर प्लेयर्स ने खुद डिसाइड किया। अब इसके बाद जो टीम के ओनर्स हैं, आकाश अंबानी और भी जो टॉप मैनेजमेंट के लोग हैं, ये सब एक मीटिंग करते हैं। Rohit शर्मा जितने टॉप खिलाड़ी हैं, जो चारों फैब फोर जो Mumbai Indians के हैं वो भी उस मीटिंग में शामिल रहते हैं और ये मीटिंग चार अक्टूबर को होती है। इस मीटिंग में इस मीटिंग में ये बातचीत होती है कि पिछले साल हमारा क्या कुछ ख़राब हुआ और वो क्यों हुआ, उसका असेसमेंट किया जाता है। और उसके बाद इस बात के ऊपर आते हैं कि अब जो फ्रेंचाइजी यहाँ से करने जा रही है उसके बारे में फ्रेंचाइजी जो है वो फैंस को पहले बता देगी। ऐसा ना हो कि हम कुछ फैसला ले लें और उसके बाद फिर फ्रेंचाइजी को बताएं, जो कि मतलब फ्रेंचाइजी के फैंस को बताएं, जिससे कि लास्ट टाइम जो इशू क्रिएट हुआ था कि फ्रेंचाइजी फैंस को कुछ मालूम ही नहीं था और अचानक से कप्तानी बदल दी जाती है और ये फिर जो बैकलैश Mumbai Indians को देखने के लिए मिला था वो ना मिले। तो उस नज़रिए से ये तय किया जाता है कि अब जो हम बदलाव करेंगे यहाँ से, जो हम चीज़ें करेंगे उसके बारे में जो प्लेयर्स के साथ साथ फ्रेंचाइजी फैंस जो हैं उनको, Mumbai Indians के जो फैंस हैं उनको पहले ही बताया जाएगा। अच्छा, यहाँ पर तो बात ये हो जाती है, जो इनकी मुलाकात हो जाती है, ये सब लोग जो मिल लेते हैं, जो ipl 2024 रहता है उसको रिव्यू कर लेते हैं। उसके बाद उसके बाद जब प्लेयर्स से बातचीत करने का मौका आता है तो उस कॉन्वर्जेशन में हर कोई इंक्लूडेड रहता है और बातचीत होती है, क्लैरिटी ली जाती है प्लेयर्स से, उनको क्लैरिटी दी जाती है कि Mumbai Indians क्या सोच रहा है। हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाने को लेकर के Mumbai Indians ने ये बात क्लियर कर दी कि जब हमने Rohit से लेकर कप्तानी हार्दिक पांड्या को सौंपी थी तो हमारा आ, सोचने का नज़रिया ये था कि हम लंबे समय तक हार्दिक को कप्तान बनाए रखेंगे। अब ये बात हमारी तब सोची हमने थी, लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता कि एक सीज़न हार्दिक का ख़राब गया तो उनको कप्तानी से हटा दे। इस बात को लेकर के सब लोग एग्री किए। Rohit शर्मा ने जिस तरीके से Mumbai Indians में पिछली बार जो कुछ सिनेरियो रहा था, उसके बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के बाद जिस तरीके से हार्दिक को उन्होंने सपोर्ट किया, ट्रॉफी हार्दिक के हाथ में थमा दी मुंबई में उतरते ही, ये सारी जो चीज़ें हुई थी, Rohit ने भी इस बात को एग्री किया कि हाँ भाई कप्तानी इनको मिल जानी चाहिए। अच्छा, फिर पूछा गया कि Suryakumaryadav का क्या नज़रिया है, क्या फ्यूचर देख रहे हैं वो, और उन्होंने भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखे मैनेजमेंट के सामने। Suryakumaryadav ने भी कहा कि भाई मैं टीम की कप्तानी करना चाहता हूँ और टीम की कप्तानी आने वाले समय में करना चाहूँगा। फिर जब उनको ये बात बता दी गई कि हार्दिक पांड्या कुछ समय के लिए कप्तान रहेंगे, ये तय किया जा चुका है, इस बात को सोच करके ही हार्दिक को बुलाया गया था, तो फिर वो भी इस बात के लिए तैयार हो गए, चलिए ठीक है, बट किसी ना किसी पॉइंट ऑफ टाइम पर मैं कप्तानी टीम की करना चाहूँगा। अब आने वाले एक या दो सीजन्स में अगर Mumbai Indians अच्छा परफॉर्म नहीं करती है, इंक्लूडिंग हार्दिक्स परफॉर्मेंस, तो फिर आप देखेंगे कप्तानी Surya के पास आ सकती है। तो ये सारी चीज़ें हुई, ये सब बात यहाँ तक हो गई। Suryakumaryadav को भी बता दिया गया कि ये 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 सारी चीज़ें हैं। उसके बाद जो चीज़ होती है Retention के जो, जो लास्ट डेट थी ना इकतीस अक्टूबर, इसके चार हफ्ते पहले तकरीबन इन सब की मुलाकात होती है। उस मुलाकात के दौरान ये कुछ सारी बात रहती है और ये भी एक तय किया गया कि भाई टीम का माहौल अब किस तरीके से ठीक बनाया जाए। Rohit शर्मा नंबर चार पर रिटेन हुए और सबसे ज़्यादा अमाउंट जो मिला वो मिला जसप्रीत Bumrah को, जिसके लिए सब एग्रीड थे। Surya और हार्दिक को इक्वल अमाउंट मिला और Rohit को इन तीनों से अमाउंट थोड़ा कम मिला। अब इन चारों के साथ में तिलक वर्मा को भी रिटेन कर लिया गया, मुंबई ने उनको रिटेन कर लिया और Rohit ने उनसे ज़्यादा अमाउंट इन खिलाड़ियों को मिला है, उसके ऊपर भी कुछ बात कही है। आपको आखिरी में इस वीडियो के वो वीडियो मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें रही हैं, ये सब कुछ हुआ है और टॉप प्राइस में जसप्रीत Bumrah को मिलना चाहिए। इस पर Rohit शर्मा, हार्दिक पांड्या और सूर्य कुमार यादव ये तीनों एग्री किए कि हाँ भाई Bumrah को सबसे ज़्यादा अमाउंट दिया जाना चाहिए, जो कि 18 करोड़ रुपए है, वो इनको मिल गया। और Rohit ने इस बात को लेकर के अपनी खुशी भी जाहिर की। उन्होंने इस मीटिंग के दौरान वो खुश नज़र आए और ये सारी चीज़ें हुई यहाँ पर। ये कुल मिलाकर के यहाँ तक की बात हो जाती है। अब मीटिंग के दौरान ये जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बात बताई ना कि टीम के जो फैंस हैं उनको सारी बातें बता देनी चाहिए, उनको इन्फॉर्मेशन दे देनी चाहिए कि जो कुछ हुआ है वो कैसे हुआ है, क्या कुछ और चीज़ें सोच करके ये तय किया जा रहा है कि अब हार्दिक को ही कप्तान बनाया जाना चाहिए, ये फैंस को हम बता देंगे। उन्होंने ऐसा सोचा और Rohit शर्मा ने भी इसके ऊपर एग्रीमेंट अपना दिया कि हाँ ऐसा होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सूर्य कुमार यादव की। जब पूछा गया कि भाई सपोर्ट टीम को चाहिए रहेगा, टीम का माहौल भी हमें देखना होगा कि क्या कुछ होता है, तो Surya ने अपना हाथ खड़ा करा। Surya बोलते हैं कि भाई माहौल अब की बार टीम का मैं बनाऊंगा, माहौल बनाने के लिए मुझ पर छोड़ दीजिए आप। भाई अब वो टीम इंडिया के कप्तान हैं, टी ट्वेंटी फॉर्मेट की कप्तानी भारत की Surya के पास है, तो अब Surya की एक अलग रिस्पेक्ट भी होगी टीम में। और Surya जिस नेचर के हैं, मस्त मौला रहते हैं यार। मैंने भी कई बार मैचेस देखे हैं स्टेडियम में जाके, टीम इंडिया के जो मैचेस रहते हैं ना, Surya अगर आउटर फील्ड में आकर के फील्डिंग करते हैं तो वो फैंस के साथ गजब इंटरेक्ट करते हैं। तो Surya माहौल टीम का पूरा बना लेंगे। Surya के ऊपर अब पूरी जिम्मेदारी ये सौंप दी गई है Mumbai Indians की तरफ से, और Surya में सौंपी नहीं गई है, Surya के भरोसे Mumbai Indians का माहौल रहेगा, क्योंकि Surya ने गारंटी ली है कि भाई माहौल टीम का मैं बनाऊंगा। तो अब ये जो पांच Retention Mumbai Indians की तरफ से आए हैं, सबसे पहले Bumrah, उसके बाद Surya, फिर हार्दिक और फिर Rohit, ये इन चारों के बीच में आपस में बातचीत हुई है कि हमारा नंबर Retention का ये रहेगा, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है। और उसके बाद पांचवें नंबर पर तिलक वर्मा। दो कुल मिला के पचहत्तर करोड़ रुपए Mumbai Indians अपने लगा चुकी है इन पांच के पीछे। अब बाकी जो सारी चीज़ें हैं और कौन-कौन से प्लेयर्स आएंगे रिमेनिंग पर्स के साथ Mumbai Indians IPL mega auction में उतरेगा, तब देखते हैं क्या कुछ और होता है। लेकिन फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। जो भी इनसाइड इन्फॉर्मेशन थी, INSIDE STORY थी पूरी मीटिंग की, वो मैंने आपको बता दी है किस तरीके से Surya, हार्दिक, Rohit, Bumrah, तिलक वर्मा एग्री हो गए रिटेन होने के लिए और फैब फोर को Mumbai Indians रिटेन करने में, अपने कोर ग्रुप को रिटेन करने में Mumbai Indians सक्सेसफुल हो गई। ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार, नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लीजिएगा। आप सबके लिए बहुत दिल से कंटेंट क्रिएट करते हैं, अगर आपको ये कंटेंट पसंद आएगा तो हमें बेहद खुशी होगी। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और आप भी बता दीजिए कमेंट करके कि आपको क्या लग रहा है आईपीएल 2024 से ipl 2025 Mumbai Indians के लिए क्या एकदम अलग होने वाला है, क्या लगता है आपको? अपनी सोच कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much for watching the video.